गुड मॉर्निंग बच्चों, आज मैं निधि जैन आपको क्लास एट के में कारक चैप्टर को पढ़ाऊंगी। इससे पहले हमने संज्ञा, सर्वनाम और क्रिया के बारे में पढ़ा था, तो आज हम कारक के बारे में पढ़ेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे पहले सेंटेंसेस लिखे हैं, राजा ने भिखारी को कंबल दिया, आशिमा ने साबुन से हाथ धोए, ट्रेन पटरी से उतरी, वह शेर की गुफा है, तोता डाल पर बैठा है। जो भी शब्द आपके इसमें अंडरलाइन किए गए हैं, अगर उनके बिना हम इन शब्दों को पढ़ें, इन वाक्यों को पढ़ें, तो ये कैसे पढ़े जाएंगे देखें। राजा भिखारी कंबल दिया, आशिमा ने साबुन हाथ धोए। तो इस तरीके से इन सेंटेंस की कोई सेंस नहीं बन रही। तो इससे क्लियर होता है कि वाक्य में प्रयुक्त संज्ञा या सर्वनाम पदों का जो रूप उनका संबंध क्रिया के साथ बताता है उसे कारक कहते हैं। या दूसरे शब्दों में कहें, संज्ञा या सर्वनाम का क्रिया के साथ संबंध जोड़ने वाले शब्द कारक कहलाते हैं। कारक के भेद, कारक को आठ भागों में बांटा जा सकता है। जैसे आपको यहाँ फ्लो चार्ट दिखाई दे रहा है, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से अलग होने के लिए, यहाँ पर ब्रैकेट में लिखा हुआ पृथक, पृथक मीन्स अलग होने के लिए, प्रेम, ईर्ष्या या घृणा, डर और तुलना के भाव में, संबंध का, की, के, अधिकरण में, पर और संबोधन हे अरे। ये जो कारक लिखे हैं ये कारक के नाम हैं और इनके सामने जो लिखे हैं वो विभक्ति चिन्ह या परसर्ग, इनको विभक्ति चिन्ह या परसर्ग कहते हैं। इसके बाद हम कारक के अलग-अलग भेदों को जानेंगे। जैसे पहला है हमारा कर्ता कारक। कर्ता आपको पहले भी बताया था क्रिया समझाते हुए कि कर्ता जो काम को करता है वह कर्ता कहलाता है, क्रिया को करने वाला कर्ता कहलाता है। या वाक्य में जिसके द्वारा क्रिया की जाती है या कोई काम किया जाता है वह कर्ता कारक कहलाता है। अब वाक्य में कौन और किसने से प्रश्न करने पर कर्ता की पहचान होती है। जैसे पहला सेंटेंस है, मोहन गाना गाता है। कौन गाना गाता है? मोहन। तो मोहन हमारा इसमें कर्ता शब्द हुआ। सेकेंड सेंटेंस में देखेंगे, रोहन ने खाना खाया। ने हमारा कर्ता कारक का चिन्ह था, विभक्ति चिन्ह था, तो यहाँ पर ने हमारा कर्ता कारक। या सेंटेंस में हम क्वेश्चन में बनाएं, किसने खाना खाया? रोहन ने। तो कई बार हमारे सेंटेंस में विभक्ति चिन्ह हो भी सकती है और बिना विभक्ति चिन्ह के भी कर्ता कारक को पहचानना हो सकता है।
सेकंड है हमारा कर्म कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप पर क्रिया का प्रभाव पड़े उसे कर्म कारक कहते हैं। वाक्य में क्रिया के साथ क्या और किसको, क्रिया वाले चैप्टर में बताया था ना, क्रिया के साथ क्या और किसको का प्रश्न करेंगे तो हमें कर्म की पहचान होती है। जैसे पुजारी जी चंदन घिस रहे हैं, क्या घिस रहे हैं? चंदन। तो क्या में आंसर हमारा चंदन, तो चंदन हमारा कर्म कारक। नेक्स्ट है हमारा माँ बच्चे को खाना खिलाती है, किसको खिलाती है? बच्चे को, तो को हमारा कर्म कारक। नेक्स्ट है हमारा करण कारक। करण अर्थात साधन या माध्यम जिसके द्वारा कोई काम किया जा रहा है, जिसकी सहायता से कोई काम किया जा रहा है। तो कर्ता जिस साधन या माध्यम से क्रिया करता है उसे करण कारक कहते हैं। इसको हम किससे प्रश्न पूछने पर हमें कारक की पहचान होती है। जैसे सेंटेंस लिखा है, हम फुटबॉल से खेलते हैं। अब यहाँ पर है हम किससे फुटबॉल, किससे खेलते हैं? फुटबॉल से। या जैसे सेकंड सेंटेंस है, कंस कृष्ण के द्वारा मारा गया। किसके द्वारा मारा गया? कृष्ण के द्वारा। तो किसकी सहायता से वो काम किया गया, वहाँ पर हमारा करण कारक। नेक्स्ट है संप्रदान कारक। जिसके लिए कोई कार्य किया जाए या कुछ दिया जाए, जब देने का भाव आए तो वहाँ पर संप्रदान कारक होता है। वाक्य में क्रिया के साथ किसको या किसके लिए प्रश्न करने पर हमारा संप्रदान कारक की पहचान होती है। जैसे दादी माँ ने राहुल को पैसे दिए, किसे दिए? राहुल को। किसको दिए? राहुल को। और सैनिक देश की रक्षा के लिए सीमा पर जा रहे हैं, किसके लिए? रक्षा के लिए। नेक्स्ट है हमारा अपादान कारक। संज्ञा सर्वनाम पद में किसी से अलग होने की, किसी से जुदा होने की बात हो, प्रेम की, ईर्ष्या की तुलना की जाए दो लोगों में, दो सामान में, व्यक्तियों में, या कहीं पर डरने का भाव हो, तो वहाँ पर हमारा अपादान कारक होता है। अपादान की पहचान होती है कहाँ से। जैसे सेंटेंस लिखा है, पहाड़ों से झरना बह रहा है। कहाँ से बह रहा है? पहाड़ों से। और अलग होने का भाव हो रहा है कि पहाड़ से झरना अलग हो रहा है। स्टेशन से ट्रेन छूट गई। अब ट्रेन जो थी स्टेशन से अलग हो रही है, छूट गई है। नेक्स्ट है देखो, माँ बच्चे से प्रेम करती है। यहाँ पर अलग होने का भाव नहीं है, जबकि प्रेम का भाव हो रहा है, तो किससे प्रेम कर दिया? बच्चे से। नेक्स्ट में रोहन मोहन से ईर्ष्या करता है या घृणा करता है, तो दो व्यक्ति आपस में एक दूसरे से घृणा हो रही है, घृणा का भाव। नेक्स्ट है राधा सीमा से छोटी है, तुलना हो रही है, कंपैरिजन हो रहा है दो व्यक्तियों में। विशाल छिपकली से डरता है, डरने का भाव है कि वह छिपकली से डरता है, अंधेरे से डरता है, ऊंचाई से डरता है, कभी भी डरने का भाव हो तो वहाँ पर अपादान कारक।
उसके बाद आता है हमारा संबंध कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वस्तुओं या व्यक्तियों में संबंध पता चले, रिलेशन पता चले, तो वहाँ पर हमारा संबंध कारक होता है। वाक्य में किसका या किसकी प्रश्न करेंगे तो जो आंसर मिलेगा वो हमारा संबंध कारक होता है। जैसे मेरा भाई पुलिस अधिकारी है, किसका? मेरा। तो यहाँ पर संबंध पता चला कि मेरा और भाई का संबंध है। और यहाँ पर सेकंड सेंटेंस है, नम्रता सुरेश की बहन है। किसकी बहन है? सुरेश की। तो नम्रता और सुरेश का रिलेशन क्या है? भाई बहन का। तो वहाँ पर की अंडरलाइन करके हमारा संबंध कारक। नेक्स्ट आता है हमारा अधिकरण कारक। अधिकरण का अर्थ होता है क्रिया का आधार, ठीक है। जिस संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया का आधार, स्थान या समय का पता चले उसे अधिकरण कारक कहते हैं। अगर हम क्वेश्चन पूछें कहाँ, कहाँ क्वेश्चन लगाकर हम क्वेश्चन करेंगे तो वहाँ पर जो शब्द का आंसर आएगा वो हमारा आएगा अधिकरण कारक। जैसे कपड़े अलमारी में रखे हैं, कहाँ रखे हैं? अलमारी में। पुस्तक मेज पर रखी है, कहाँ रखी है? मेज पर। तो में और पर इसके विभक्ति चिन्ह होंगे। इसके बाद लास्ट हमारा आता है संबोधन कारक। संज्ञा के जिस रूप से पुकारने का, किसी को हम पुकार रहे हैं, बुला रहे हैं या संकेत कर रहे हैं, तो वहाँ पर हमारा संबोधन कारक होता है। और इसकी मेन सबसे बड़ा इंडिकेशन क्या है, इसमें एक्सक्लेमेटरी साइन या संबोधन चिन्ह लगाया जाता है। अब बच्चों आपने देखा होगा कर्म कारक और संप्रदान कारक दोनों के चिन्ह जो थे या परसर्ग था उनका को था। इनमें हम डिफ्रेंशिएट या अंतर कैसे ढूंढेंगे? कर्म कारक में को के का प्रयोग जो है वो फल दर्शाने के लिए या किस पर प्रभाव पड़ा उसके लिए किया जाता है, जबकि संप्रदान कारक में को का प्रयोग कुछ देने के भाव में या किसी को कुछ दिया जा रहा है तब किया जाता है। एग्जाम्पल्स में आप समझेंगे, जैसा पहला लिखा है शिक्षक बालों, शिक्षक छात्रों को पढ़ाते हैं। अब शिक्षक को पढ़ाने का जो फल मिल रहा है वो किसको मिल रहा है? छात्रों को। तो यहाँ पर को क्या है हमारा कर्म कारक। सेकेंड सेंटेंस में शिक्षक छात्रों को पठन सामग्री देते हैं। अब किसको दे रहे हैं? छात्रों को, लेकिन देने का भाव आ रहा है कि पठन सामग्री दे रहे हैं, तो देने के भाव में लगा हुआ को है, लेकिन फिर भी वहाँ पर देने के भाव में संप्रदान कारक ये हो जाएगा। इसके बाद करण कारक और अपादान कारक में भी देखो दोनों का चिन्ह क्या है? से, लेकिन इसमें अंतर समझेंगे। करण कारक में से का प्रयोग साधन के रूप में होता है। जैसे मैं कार से विद्यालय गई, माँ ने चाकू से फल काटा, किसकी सहायता से वो काम हुआ? से। हमारा साधन अगर जहाँ पे पता चल रहा है वहाँ पर करण कारक। और अपादान कारक में जैसे आपको पहले बताया अलग होने का भाव, प्रेम, घृणा या डर या तुलना जब की जाए तो वहाँ पर अपादान कारक। जैसे मेरा भाई अपने मित्र से अधिक बुद्धिमान है, वह उससे अधिक लंबा है, मैं उससे घृणा करती हूँ, मुझे अंधेरे से डर लगता है। तो ये सब हमारे आएंगे अपादान कारक में। इसके बाद बच्चों आपकी बुक की ये बैक एक्सरसाइज दी गई है, इसको आप स्वयं करने का प्रयास करना। ये भी आपके क्वेश्चंस दिए गए हैं, देखो आप लोग इस चैप्टर में जो आपको समझा है उसके बेस पर आपने यह बैक एक्सरसाइज सॉल्व करनी है। इसके बाद आपको इसकी आंसर की और अभ्यास कार्य पीडीएफ में भेजा जाएगा। धन्यवाद।